नमस्कार में हूँ गरीमा स्वागत आपका दस्तक लाईव में आईए बढ़ते हैं इंदोर की खबरों के और इंदोर के चंदननगर इलाके में आज सुब दोबाईयों के हत्या से संसनी फैल गई है प्रारंबिक जानकारी के अनुसार नई मोर छोटो नामक शक्स की यहां हत्या कर दे गई बड़ जारा है कि हत्या जमीनी विवाद के चकर में हुआ है पुलीस के अनुसार चंदननगर की गरीब नवाब कॉलोनी में वारदात हुए इसमें सतर साल की महिला खुर्षिद भी गंबी रूप से गायल हो गई है गटना सुबर पांच बजे हुई है पुलीस को ने मामले की चांच कर रही है इंदोर अनलोग होते ही अपरादी एक बार फिर्ष सक्रिय हो गए है और हत्या जैसी गटनाओं को अंसाम दे रहे है ताजा मामला इंदोर नगर ठाना शेत्र की गरीब नवाब कॉलोनी का है जहां अलसुब बदमाशों ने जमीन की विवाद में हमला कर दो भाई नई मुझ छूटू के हत्या कर दी वही हमले में मृतकों की मा खुर्षीद भी भी गायल हो गई बदाज़ारा है कि मृतक का परिवार बिक्षा वरत्ती करता था और आरोपी मृतक के पड़ोस में ही रहते हैं कल भी जमीन पर कबजे को लेकर दोनों परिवारों का विवाद हुआ जिनमें दोनों ही पक्षों की रिपोर्ट थाने दर्ज में करवाई गई थी महीं आरोपी उन्हें अलसुब 15-20 लोगों के साथ हमला कर दिया जिसमें नईम वचुटू की मोध हो गई महीं उनकी माँ खुर्शिद भी गायल है जिनका इलाज अस्पताल में चुल रहा है बदाज़ा है के आरोपी अफरादिक प्रवत्तिके हैं और कॉलोनी में आए दिन विवाद करते हैं पुलाल घटना के बाद से ही आरोपी फरार है जिनकी पुलीस तलाश कर रही है ग्याद रहे कि एरपोर्ट से लगी इस इलाके की जमीनों पर आए दिन कबजे और अवेत कबजों के मामले सामने आते रहे हैं शिकायतों के बावजूत प्रिश्वासन का रवया सुस्त रहा है जिसके चलते बू माफिया सक्रिये हैं और इस तरह के विवाद होना आम बात हो चुकी है तो फिर से विवाद हुआ जिसमें लोगों ने परानगार तक हमला किया एक परिवार ने दूसरे परिवार पर तो इस परिवार में दो लोगों की मौत हुई है है एक मजिला गंबीर घायल हुई है हम लोग आरुपिंगी तलाश कर रहे हैं कल्बिन का कोई वाद होता है हाँ शाम को वाद हुआ था जिसमें के फायर दर्ज हुए दोने पक्षवे उपर जी जी और यह आपस में पड़ोस पड़ोस के हैं तो इंक्रोश्मेंट आपस मे एक दूसरे को उसको लेकर जला कर रहे थी